एक गाउ में दो भाईरा आखरते थे दोनों भाईर बहुत ज़्यादा मेहनती थे दोनों जंगल से लखनिया काटकर बजार में जाकर बेच कर उसी से अपना घर का गुजारा किया करते थे अब एक रोज इन्हों ने सोचा कि हमें गजाजरिट के लाते हैं जिसमें हम जंगल से खूब लखनिया काटकर उसपे रखकर बजार में जाकर बेच कर खूब सारा पैसा कमाएंगे तो ऐसा उन्होंने करा भी, वो एक घजा जरीट कर लिया है जिस पर वो पहली बार खुद बैठे और वो लखडियां भी रखकर बजार की तरफ जाने लगे जब वो बजार की तरफ जाने लगे, तो वहाँ पर कुछ लोगों ने उनकी तरफ देखते हुए कहा देखो दोनों भाई कितने निर्दई हैं, कितना अत्याचार कर रहा है इस घजे पर खुद भी उसको बैठने हैं और इतना सारा समान भी उसके रखा है ये सुनकर उन्हें बड़ा अजीब लगा दोनों में से जो छोटा भाई था, वो उतर कर पैजल चलने लगा और फिर से वो बजार की तरफ चलने लगे तो इसी को देखते हैं फिर कुछ लोगों ने कहा कि देखो बड़ा भाई कितना निर्दई है, छोटा भाई पैजल चल रहा है और खुब मज़े से अपने आप उस घजे पर बैठा है ये सुनकर दोनों भाई को बड़ा अजीब लगा तो बड़ा भाई भी इस घजे से नीचे उतरा और अपने भाई के साथ पैजल चलने लगा बजार की तरफ जाते हुए फिर कुछ लोगों ने कहा कि देखो दोनों भाई कितने निर्दई हैं गजे पर इतना समान रखकर बजार से मुनाफ़ा कमाने की सोच रहे हैं ये सुनकर भी उन्हें बड़ा जीब लगा तो उन्होंने कहा भाई सर लोग इसी तरह से कहे जा रहे हैं तो एक काम करते हैं हम गजे से ये समान उतार कर अपने उपर रख लेते हैं तो दोनों भाईयों ने वो घजे से समान उतारा लखडियों का और अपने उपर रख लिया और बजार की तरफ चलने लगे अब जोब ये बजार की तरफ चलने लगे तो फिर कुछ लोगों ने उन्हें देखकर कहा देखो कैसे बेवकुष इंसाने जो समान इने घज़े पे उपर रखके ले जाए रहे हैं इस घटना से दोनों भाईयों को ये जमझ में आया कि हर इंसान की सोचने समझने की शक्टी अलग अलग है इसलिए हम जो करना चाहते हैं बस हमें वही करना चाहिए हमें दूसरों की बातें नहीं सुननी किये हम जो जीवन में करना चाते हैं हमें बस उस पर ध्यान देना चाहिए इसी के लिए कुछ शब्द कहूंगा ख्वाब देखकर ही ख्वाइश तूरी की जा सकती है हिम्मत करके ही जिन्दगी बनाई जा सकती है